Hello everyone, welcome back to Select IAS। दोस्तों, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एंशिएंट हिस्ट्री के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो आपसे UPSC के प्रीलिम्स में पूछे गए थे। तो एंशिएंट हिस्ट्री के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की आपकी एक क्लास ऑलरेडी आ चुकी है, जहां पर हमने ये जो आपका बारह क्वेश्चन है यहाँ तक हमने डिस्कस किया था और आज हम इससे आगे के क्वेश्चंस देखेंगे कि एंशिएंट हिस्ट्री से कौन कौन से क्वेश्चंस हैं जो आपसे UPSC के प्रीलिम्स में पूछे गए हैं। देखिए, तेरहवां क्वेश्चन है आपके सामने, भारत के इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। और ये क्वेश्चन आपसे दो हज़ार दो हज़ार सोलह के UPSC प्रीलिम्स में पूछा गया था। तो यहाँ पर आपको युग्म दिए गए हैं। एक तरफ देखिए, ये शब्द आपका है एरीपत्ति। एरीपत्ति का क्या मतलब होता है ये आपको पता होना चाहिए। दूसरा है तनियुर, तीसरा है घटिका। तो आपको इनका मतलब बताना है। देखिए, एक तरफ यहाँ पर विवरण लिखा गया है, उपयुक्त में से कौन से युग्म सही सुमेलित हैं ये आपको बताना है। तो एरीपत्ति का मतलब भूमि जिसमें मिलने वाला राजस्व अलग से ग्राम जलाशय के रखरखाव के लिए निर्धारित कर दिया जाता था। दूसरा है तनियुर। तनियुर एक अकेले ब्राह्मण अथवा एक ब्राह्मण समूह को दान में दिए गई ग्राम। तीसरा है घटिका। घटिका प्राय मंदिरों के साथ संबंधित विधालय। आपको बताना है कौन कौन से युग्म यहाँ पर सही सुमेलित है। तो फ्रेंड्स, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी। ऑप्शन डी यहाँ पर सही है। केवल एक और तीन ही यहाँ पर आपका सही सुमेलित है, जबकि दूसरा यहाँ पर गलत है। चलिए देखते हैं। देखिए, एरीपत्ति। एरीपत्ति का मतलब होता है भूमि जिसमें मिलने वाला राजस्व अलग से ग्राम जलाशय के रखरखाव के लिए निर्धारित कर दिया जाता था। और तीसरा आपका सही है घटिका। घटिका क्या होता है? प्राय मंदिरों के साथ संबंधित विधालय। तो एक और तीन यहाँ पर आपका सही सही सुमेलित है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए, लिटरेचर से रिलेटेड आपसे प्रीवियस ईयर में कौन सा क्वेश्चन पूछा गया है, तो ये आपका लिटरेचर से रिलेटेड क्वेश्चंस है। फोर्टीन क्वेश्चन है आपका, प्राचीन भारत के विद्वानों या साहित्यकारों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है पाणिनि पुष्यमित्र शुंग से संबंधित है। दूसरा कथन है अमर सिंह हर्षवर्धन से संबंधित है। तीसरा है कालिदास चंद्रगुप्त द्वितीय से संबंधित है। तो कौन सा उपयुक्त कथनों में से सही है ये आपको बताना है। तो देखिए, फोर्टीन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। ऑप्शन सी यहाँ पर आपका सही है, केवल तीन ही यहाँ पर आपका सही दिया गया है। कालिदास चंद्रगुप्त द्वितीय से संबंधित है, तो ये आपका यहाँ पर सही है, बाकी गलत दिए गए हैं। पंद्रहवा क्वेश्चन है आपके सामने, भारत के सांस्कृतिक इतिहास के संदर्भ में इतिवृत्त राजवंशीय इतिहासों तथा वीरगाथाओं को कंठस्थ करना निम्नलिखित में से किस कैसा व्यवसाय था? तो 2016 में ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। तो फ्रेंड्स, इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन डी मगध। तो मगध यहाँ पर आपका सही होगा। नेक्स्ट सोलवा क्वेश्चन आपका फाइन आर्ट्स से जुड़ा हुआ है। तो फाइन आर्ट्स से आपसे क्वेश्चन पूछा गया था, प्राचीन भारत के इतिहास के संदर्भ में भवभूति, हस्तीमल तथा क्षेमेश्वर क्यों प्रसिद्ध थे? सही आंसर होगा इसका आपका ऑप्शन बी, नाटककार। तो यहाँ पर जो आपको नाम दिए गए हैं ये किस लिए प्रसिद्ध थे? तो ये सभी आपके नाटककार थे, इसलिए प्रसिद्ध थे। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट है आपका सुंगा एंड गुप्ता एम्पायर से कौन कौन से क्वेश्चंस हैं जो आपसे एंशिएंट हिस्ट्री में प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं। तो सत्रहवां क्वेश्चन है आपके सामने, गुप्त काल के दौरान भारत में बलात् श्रम यानी कि विष्टि के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? सबसे पहला कथन है, इसे राज्य के लिए आय का एक स्रोत जनता द्वारा दिए जाने वाला एक प्रकार का कर माना जाता था। ऑप्शन बी है, यह गुप्त साम्राज्य के मध्य प्रदेश तथा काठियावाड़ क्षेत्रों में पूर्णतः अविद्यमान था। तीसरा है, बलात् श्रमिक साप्ताहिक मजदूरी का हकदार होता था। ऑप्शन डी है, मजदूर के ज्येष्ठ पुत्र को बलात् श्रमिक के रूप में भेज दिया जाता था। तो आपको बताना है कौन सा यहाँ पर सही आंसर है। तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन ए। तो बलात् श्रम या विष्टि के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तो ऑप्शन ए आपका सही है। इसे राज्य के लिए आय का एक स्रोत जनता द्वारा दिया जाने वाला एक प्रकार का कर माना जाता था। अठारहवां क्वेश्चन है आपके सामने, प्राचीन भारत की निम्नलिखित पुस्तकों में से किस एक में शुंग राजवंश के संस्थापक के पुत्र की प्रेम कहानी है? आपको बताना है किस एक में शुंग राजवंश के संस्थापक के पुत्र की प्रेम कहानी है। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, मालविका अग्निमित्रम। मालविका अग्निमित्रम में शुंग राजवंश के संस्थापक के पुत्र की प्रेम कहानी दी गई है। उन्नीसवां क्वेश्चन आपका मौर्य एम्पायर से है। तो मौर्य एम्पायर से कौन सा क्वेश्चन पूछा गया था यहाँ पर आप देख सकते हैं। देखिए, कौटिल्य अर्थशास्त्र के अनुसार निम्न में से कौन सा सही है? सबसे पहला है, न्यायिक दंड के परिणाम स्वरूप कोई व्यक्ति दास हो सकता था। दूसरा है, स्त्री दास अपने मालिक के संसर्ग से पुत्र जनन पर कानूनी तौर पर मुक्त हो जाती थी। तीसरा, यदि स्त्री दास का मालिक उस स्त्री से पैदा हुए पुत्र का पिता हो तो उस पुत्र को मालिक का पुत्र होने का कानूनी हक मिलता था। आपको बताना है उपयुक्त में से कौन सा सही है। तो यहाँ पर कौन सा कथन आपका सही दिया गया है ये चीज़ यहाँ पर आपको बतानी है। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए। ऑप्शन ए यहाँ पर आपका सही है। देखिए केवल एक और दो यहाँ पर आपका सही कथन है, तीसरा यहाँ पर गलत दिया गया है। तो कौटिल्य के अर्थशास्त्र के अनुसार न्यायिक दंड के परिणाम स्वरूप कोई व्यक्ति दास हो सकता था। दूसरा, स्त्री अप दास अपने मालिक के संसर्ग से पुत्र जनन पर कानूनी तौर पर मुक्त हो जाती थी। तो केवल एक और दो यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा। देखिए चलिए आगे बढ़ते हैं। बीसवां क्वेश्चन है आपके सामने, सम्राट अशोक के राज आदेशों का सबसे पहले विकूटन किसने किया था? इसका सही आंसर होगा आपका option B, James Prinsep. James Prinsep के द्वारा सम्राट अशोक के राजादेशों का विकूटन किया गया था।
इक्कीसवां क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। देखिए, एक तरफ अशोक के प्रमुख वह स्थान जिस शिलालेखों के स्थान राज्य में है, तो एक तरफ आपका धोली, एरागुडी, जोगड़ और कालसी दिया गया है। आपको बताना है उपयुक्त युग्मों में से कितने सही सुमेलित हैं। क्या धोली आपका उड़ीसा में है, एरागुडी आंध्र प्रदेश में है, जोगड़ मध्य प्रदेश में है या कालसी कर्नाटक में है? आपको बताना है कौन सा यहाँ पर आपका सही होगा। देखिए 21 का सही आंसर आपका ऑप्शन बी है, केवल दो युग्म ही यहाँ पर आपका सही सुमेलित है। तेईसवां क्वेश्चन है, सॉरी 22 क्वेश्चन है आपका, निम्न में से किस शासक ने अपनी प्रजा को इस अभिलेख के माध्यम से परामर्श दिया था? कोई भी व्यक्ति जो अपने संप्रदाय को महिमा मंडित करने की दृष्टि से अपने धार्मिक संप्रदाय की प्रशंसा करता है या अपने संप्रदाय के प्रति अत्यधिक भक्ति के कारण अन्य संप्रदायों की निंदा करता है, वह अपितु अपने संप्रदाय को गंभीर रूप से हानि पहुंचाता है। इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर ऑप्शन ए होगा, अशोक। तो अशोक के द्वारा यह अभिलेख छपवाया गया था या फिर अपने जनता के लिए परामर्श के लिए इसको दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, देखिए ये आपका संगम एज से पूछा गया है, तो तेईसवां क्वेश्चन है आपके सामने, प्राचीन दक्षिण भारत में संगम साहित्य के बारे में कौन सा कथन सही है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। ऑप्शन बी आपका सही है, वर्ण का सामाजिक वर्गीकरण संगम कवियों को ज्ञात था। 24 क्वेश्चन जो है ये आपका मिसलेनियस से पूछा गया है। भारत ने दक्षिण पूर्वी एशिया के साथ अपने आरंभिक सांस्कृतिक संपर्क तथा व्यापारिक संबंध बंगाल की खाड़ी के पार बना रखे थे। निम्न में से कौन सी बंगाल की खाड़ी के इस उत्कृष्ट आरंभिक समुद्री इतिहास की सबसे विश्वसनीय व्याख्या हो सकती है? तो ये क्वेश्चन आपको बताना है। 24 का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन डी। इस संबंध में ए और बी दोनों विश्वसनीय व्याख्याएं हैं। तो ऑप्शन ए आपका कह, देखिए कथन आपका जो ए है ये कहता है कि प्राचीन काल तथा मध्यकाल में भारत के पास दूसरों की तुलना में अति उत्तम स्रोत निर्माण तकनीकी उपलब्ध थी। ऑप्शन बी कहता है इस उद्देश्य के लिए दक्षिण भारतीय शासकों ने व्यापारियों, ब्राह्मण पुजारियों और बौद्ध भिक्षुओं का सदा संरक्षण दिया था। तो यहाँ पर ए और बी दोनों कथन आपका सही दिया गया है। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में हमने आपका एंशिएंट हिस्ट्री से रिलेटेड जितना भी क्वेश्चंस आपसे UPSC के प्रीलिम्स में पूछा गया था उन्हें यहाँ पर कम्प्लीटली डिस्कस कर दिया है। तो एंशिएंट हिस्ट्री पर आपकी दो क्लासेज आई हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को लेकर। अगर आप इस इन क्लासेस को देख लेते हैं तो आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो एंशिएंट हिस्ट्री का है वो यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं अभी हम मिडिवल हिस्ट्री का प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को भी देखने वाले हैं, तो इसे हम नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। इसके अलावा सभी सब्जेक्ट के UPSC के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को यहाँ पर डिस्कस किया जाएगा, आपको बताया जाएगा कौन से टॉपिक से किस प्रकार के क्वेश्चन आपसे पूछे जा रहे हैं। आई होप कि आपको ये सीरीज पसंद आ रही होगी। Thank you so much friends for watching the class. Keep watching, please like, share and subscribe. Thank you.